हेलो फ्रेंड्स, मैं Hardeep Singh from Gati group of classes आप सभी का स्वागत करता हूं। गाइज, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हमारा bengal school of painting के दो जो हम चीजें हैं वो आज मेजर चीजें करेंगे। ये हमारा लेक्चर टू है और पिछले लेक्चर में हमने बाकी सारी चीजें की थी, लेकिन इसमें हम करेंगे the evolution of Indian national flag और साथ ही में हम बाकी की पेंटिंग्स करेंगे इस सिलेबस में। इस बार आपके इस साल में जो है, ठीक है ना, क्योंकि आपका सिलेबस कम कर दिया गया है, इसलिए आपको जो है journeys end, Raslila, Radhika and Meghdoot, ये चार पेंटिंग्स जो हैं वो मेन इस आपको बंगाल स्कूल से आएंगी, ठीक है ना। और दो एक दो पेंटिंग जो है वो आपकी तकरीबन इसमें से काट दी गई है, ठीक है। तो शुरू करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। सबसे पहले हम करेंगे evolution of Indian national flag. देखो सीधी सी बात है, यहाँ पे हमने डेट्स भी लिखी हुई है 1906, 1921, 1947। वैसे अगर हम माने तो बीच में एक 1907 भी आता है और दो और आते हैं, लेकिन हम उनको कवर नहीं करेंगे क्योंकि आपकी जो नई बुक है उसके हिसाब से जो पैनोरमिक की बुक है उसमें आपके तीन ही जो पार्ट्स हैं वो ये दिए गए हैं, जो कि 1906, 1921 एंड 1947। तो हम उसी को कवर करेंगे और किसी को भी हम साथ में लेकर नहीं चलेंगे। तो आपको ये बिल्कुल ध्यान रखना है कि आप इन तीनों को ही यहाँ पे कवर करेंगे। तो शुरू करते हैं। जैसे कि देखो, सबसे पहले आर्टिस्ट तो ऑब्वियस सी बात है हमें अननोन ही होगा, हमें पता ही नहीं है क्योंकि किस पर्टिकुलर बंदे ने किया, बस मिलके कर दिया। कोर्टसी ऑब्वियस सी बात है, इसको ministry of information and broadcasting जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसके पास रहेगा, और मीडियम ऑब्वियस सी बात है कलर्ड क्लोथ ही रहेगा। सब्जेक्ट मैटर ऑब्वियस सी बात है इंडियन नेशनल फ्लैग जो है उसकी एक सेपरेट आइडेंटिटी को दिखाने के लिए इसको जो है वो सारा किया गया, क्योंकि इंडिया तब तक बिल्कुल ही फ्री हो चुका था और पहले चाहे गुलाम भी था लेकिन फिर भी एक अपनी आइडेंटिटी तो बनानी ही चाहिए। डिफरेंट डिफरेंट फ्लैग जो है वो टाइम टू टाइम बनाए गए, लेकिन जो फाइनल था वो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जो भी होस्ट है वो किया गया, ठीक है। और साथ ही में इट वाज डिस्कवर्ड कि हाँ भाई कि नेशनल स्ट्रगल के टाइम पे अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग फ्लैग्स को माना गया। तो इस तरीके से इसको हम पॉलिटिकल डेवलपमेंट भी मान लेते हैं नेशन की। और इसमें हम जाएंगे एक दो जो तीनों के तीनों फ्लैग्स हैं उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले देखो अभी स्टेजेस के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले 1906 जो कि अपना इंडियन नेशनल फ्लैग है, जिसको सेवन्थ अगस्त 1906 को होइस्ट किया गया, मतलब उसको फहराया गया। कहाँ पे? In the Parsi Began Square, Green Park जो है जो कि कलकत्ता में है लेकिन अभी कोलकाता बन चुका है। और ये फ्लैग जो है वो थ्री हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप्स आपने देखा है अभी, ग्रीन कलर है, येलो कलर है, रेड कलर है, जो कि different different caste and races जो कंट्री में रहती हैं उनको रिप्रेजेंट करता है। साथ ही में टॉप के स्ट्रिप में जो है वो एट लोटसेस बनाए गए हैं। लोटसेस सीधी सी बात है ये रिप्रेजेंट करते हैं हमारे जो एट प्रोविंसेस थे उस टाइम पे, ठीक है।
साथ ही में यहाँ पे ये जो सेंट्रल स्ट्रिप येलो स्ट्रिप है उसमें वंदे मातरम लिखा गया है, डार्क ब्लू कलर में आप ये देख सकते हो। और साथ ही में जो बॉटम स्ट्रिप है उसमें हाफ मून एंड जो है एक सन भी साथ में बनाया गया है। ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि ये आपका 1906 में बनाया गया। नेक्स्ट हमारा फ्लैग जो है वो 1921 में आता है और ये इंपॉर्टेंट स्टेज है क्योंकि आफ्टर छोटे छोटे जो है वो कंसीडर्ड किए गए 1921 में, छोटे छोटे से जो वो है चेंजेस जो है वो किए गए, ठीक है ना। ऑल इंडिया कांग्रेस जो कमेटी है वो एक बार जब उनकी मीटिंग होती है बेजवाड़ा में 1921 में, वहां पे एक आंध्रा का एक यंग लड़का जो है वो, या कोई भी मान लो, that is Pingali Venkayya, है ना, वो आते हैं उनके पास और वो अपना फ्लैग जो है उनको उन्होंने डिजाइन किया है वो दिखाते हैं गांधी जी को। तो गांधी जी सुजेस्ट करते हैं कि भाई नहीं, ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ दो कलर का ही नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो वो फ्लैग लेके आए that was only for two colours, red and green colour, है ना, जो कि टू मेजर कम्युनिटीज ऑब्वियसली बात है हिंदूज एंड मुस्लिम को रिप्रेजेंट करता है। लेकिन महात्मा गांधी ने सुजेस्ट किया कि नहीं भाई इसमें व्हाइट स्ट्रिप भी डालते हैं क्योंकि बाकी के जो, जो रह गए हैं, क्योंकि हिंदू मुस्लिम तो आपने रिप्रेजेंट कर दिए, लेकिन बाकी के जो रह गए हैं उनको भी तो सिंबलाइज करना चाहिए ना, तो उनको सिंबलाइज करने के लिए व्हाइट स्ट्रिप जो है उसको डाला गया। साथ ही में एक स्पिनिंग व्हील बनाया गया, मतलब कि सेल्फ सफिशिएंसी दिखाने के लिए, रिप्रेजेंट करने के लिए। आपको ये ध्यान रखना है बिल्कुल बेटा, क्योंकि हर जगह पे ये सिंबलाइज ही चीजें चल रही हैं, सिंबल्स यूज किए गए हैं, आपको ये बिल्कुल ध्यान रखना है, ठीक है ना। और प्रोग्रेस ऑफ नेशन जो है वो कॉन्टिन्यूज है, उसको दिखाने के लिए जो है वो चरखे को या फिर ये स्पिनिंग व्हील जो है इसको दिखाया गया, ठीक है ना। ये है आपका स्पिनिंग व्हील, आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। उसके बाद 1947 में एक फ्लैग जो फाइनल जो हो जाता है, मतलब कि 22 जुलाई 1947 को ये फ्लैग जो है वो पहली बार जो है वो होस्ट किया गया, जो कि कॉन्स्टिट्यूएंट, कॉन्स्टिट्यूएंट जो असेंबली है उसने भी बाद में इसको अडॉप्ट कर लिया, ठीक है ना। <coughs> Sorry, the thought behind its modification ये था कि भाई ये सारी की सारी जितनी भी पार्टीज हैं, कम्युनिटीज हैं, उन सभी को क्या है ये एक्सेप्टेबल होना चाहिए। और एक बहुत ही ध्यान से दिया गया कि फ्लैग ऐसा ना हो कि भाई कम्युनल ट्रेसेस उसमें आ जाए, है ना। जैसे कि किसी पहले हमने बात की थी यहाँ पे, है ना, कि हिंदूज को पाक जो वो है मुस्लिम्स को, ठीक है ना, और बाकी के कम्युनिटीज को रिप्रेजेंट किया गया, लेकिन अभी यहाँ पे ये ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ट्राई कलर फ्लैग वैसे ही रहा, लेकिन उसके कलर चेंज कर दिए गए और साथ ही में जो है वो बीच में अशोक चक्र बना दिया गया, दैट इज 24 स्पोक्स जो है, ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि इसकी 24 ही जो डंडियां हैं वो 24 ही होती हैं, ठीक है ना। तो ये किया गया। अभी जो है वो ये स्पिनिंग व्हील जो है वो खत्म कर दिया गया। और साथ ही में आपको ये ध्यान रखना है कि ट्राई कलर फ्लैग जो कांग्रेस पार्टी का था उसी को ही ट्राई कलर बना के इंडिपेंडेंट इंडिया का बना दिया गया, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है उस टाइम कांग्रेस पार्टी का पूरा रूल चल रहा था, ठीक है ना। तो इसी सिंबल को नेशनल प्राइड के साथ माना गया, बांधा गया कि भाई हर एक अपने अपने इंडियन लोग जो हैं वो सिंबलाइज करें, है ना, अपनी चीजों को इसके साथ।
अच्छा, कलर्स के भी एक अलग-अलग मीनिंग्स होते हैं, जैसे कि हमारे अभी सैफरन कलर है, वाइट कलर है, ग्रीन कलर है। जैसे कि सैफरन कलर है ये करेज और सेक्रीफाइस का है, ठीक है ना। रिलीजियस जैसे कि हिंदू, बुद्धिस्ट, सिख, जैन, इन सभी में ये बहुत ही इंपॉर्टेंस रखता है। आपको ध्यान में होगा कि जैसे बुद्धिस्ट है वो भी ये भगवा कपड़ा ही पहनते हैं, हिंदूज भी पहनते हैं, ठीक है ना। सरदारों ने भी अपनी पगड़ी बांधी हुई होती है, है ना। कुछ हद तक जैन भी पहनते हैं, जो जैन मुनि होते हैं ना वो भी पहनते हैं, है ना, कहीं काफी जगह पे। तो सैफरन कलर जो है एक तरह से रिजेक्शन ऑफ ईगो का भी है कि हम डिफरेंट डिफरेंट रिलीजन हम अपने आप को एक यूनाइट मानते हैं, क्योंकि ये हमारा एक जो है वो कॉमन कलर है, ठीक है ना। व्हाइट कलर आ जाता है आगे ट्रुथ, ऑनेस्टी, प्योरिटी का जो है, और पीस ऑफ नेशन, ये सबको रिप्रेजेंट करता है। साथ ही में क्लीनलीनेस एंड नॉलेज को भी रिप्रेजेंट करता है। और आपको ये ध्यान रखना है कि पाथ ऑफ ट्रुथ को गाइड करने में भी व्हाइट कलर का बहुत बड़ा योगदान है। ग्रीन कलर आ जाता है, फेथ एंड कैवेलरी का आ जाता है, फिर उसके बाद fertility, happiness, prosperity of nation, green fields क्योंकि हमारा एग्रीकल्चर देश है, फिर नेवी ब्लू अशोक चक्र आ जाता है, ठीक है ना, जो कि स्काई कलर में भी ओशंस को वो रिप्रेजेंट करता है। धर्म चक्र जो है कॉस्मिक लॉ, मतलब कि कांस्टेंट चेंज आता रहता है, है ना। 24 स्पोक्स दिखाई गई हैं जो कि हमारे 24 प्रीशियस आवर्स हैं हमारे पूरे दिन के, है ना, उनको रिप्रेजेंट करता है। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, ये बहुत ही कम लोगों को पता होती है कि इसका एक मीडियम होता है कि किस मीडियम में आपको जो है जो फ्लैग बनाना है। देखो खादी में या फिर आपको हैंड स्पन क्लोथ में बनाना है। आजकल तो कागज में भी चल रहा है, पेपर पे भी चल रहा है ना, पेपर होता है, ठीक है ना, प्लास्टिक में भी चल रहा है, हर जगह पे बनाया जा रहा है। लेकिन इसका एक वो होता है कि भाई खादी पे या हैंड स्पन जो है वो उसी पे बनाओ। और इसका साइज भी है थ्री बाई टू, है ना, लेंथ और इसकी ब्रेड्थ जो है वो पूरी की पूरी वो नापी गई है कि भाई इतनी ही होनी चाहिए, ठीक है ना। तो अभी देखते हैं हमारी नेक्स्ट पेंटिंग जो है वो है जर्नीज एंड। आप यहाँ पे एक देख रहे हो कैमल है, ठीक है ना, वो बहुत ही थका हारा यहाँ पे दिखाया गया है। अवनींद्रनाथ टैगोर जी ने इसको बनाया, water colour tempera wash technique में इसको बनाया गया है, ठीक है ना, ये आपको बिल्कुल ही ध्यान रखना है। और साथ ही में इसकी कोटसी जो है वो कौन सी है, नेशनल गैलरी, ठीक है ना, जैसे कि न्यू दिल्ली की जो है वहां पे ही आपको ये सभी पेंटिंग्स मिलेंगी। सब्जेक्ट मैटर ऑब्वियसली बात है, एक कैमल को दिखाया गया है जो कि बहुत ही ज्यादा टायर्ड है और अपनी डेथ के नजदीक है। और आर्टिस्ट ने एक्चुअल में ना इसमें हमारी ह्यूमन लाइफ जो है वो उसके बारे में दिखाया है, क्योंकि हम लोग भी तो बहुत सारा काम करके थक जाते हैं, है ना, पूरी लाइफ अपनी जो है वो पैसा कमाने में लगा देते हैं और फिर लास्ट में मर जाते हैं। बस उसी चीज को भी दिखाने की कोशिश की है। कलर स्कीम देखो, ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे कलर्स बहुत ही कम यूज किए गए हैं, रेड ब्राउन कलर है ना, और थोड़ा बहुत सा येलो ऑरेंज जो है वो भी यूज किया गया है। सनसेट को दिखाने के लिए वॉश टेक्निक का यूज किया गया है। डिस्क्रिप्शन की बात करें तो फोरग्राउंड पे, फोरग्राउंड देखो आपको ये ध्यान रखना है, ये क्या है, ये आपका बैकग्राउंड है, ठीक है ना, और फोर ये, ये सारा आपका ये क्या है, बैकग्राउंड है। और ये जो मेन फिगर है उसको हम बोलते हैं कि भाई ये जो फिगर है ये सारी क्या है, ये हमारा फोरग्राउंड है, ठीक है। और आपको बहुत ही ध्यान रखना है काइंड ऑफ क्लोथ जो है वो भी दिखाई दे रहा है यहाँ पे, है ना, बांधा हुआ है उसने, और रोप्स बांधी हुई हैं, रस्सियां हैं उसके पास, है ना।
मतलब कैमल बहुत सारा काम करके थक चुका है, अपनी कैपेसिटी से भी उसने ज्यादा काम कर लिया है। कॉम्बिनेशन ऑफ कलर्स जो है वो दिखा रहे हैं कि भाई डार्क टिंट कलर, स्टोन्स में देखो आप ब्लू कलर थोड़ा बहुत दिखेगा, उसका टिंट दिखाई देगा। लोडेड कैमल जो है वो अबाउट टू फॉल है, मतलब गिरने वाला ही है, है ना, वो ऑब्वियसली गिर चुका है। तो इंप्रेशन ऑफ डेजर्ट की जो है वो दिखाए गए हैं, ठीक है ना। पूरी की पूरी कंपोजिशन जो है उसमें ब्राउन कलर को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दी गई है, सिंबॉलिकल पेंटिंग है। तो थीम जो है वो एक पोइटिक इफेक्ट दे रही है, क्योंकि एक कैमल जो है उसको दिखाया गया है कि भाई लॉन्ग जर्नी करके थक चुका है, मरने वाला है, ग्राउंड पे गिर चुका है, ठीक है ना। तो डाइंग कैमल ऑब्वियसली बात है भाई, एक कैमल की आप इतनी अच्छी स्टडी कर रहे हो कि भाई हाँ कि कैमल किस तरीके का होना चाहिए, उसकी बॉडी की ऑब्जर्वेशन इतनी मतलब बहुत ज्यादा आर्टिस्ट ने की हुई है, तभी उसको इतना अच्छा बनाया गया है। तो एक्सप्रेशन जो कैमल के हैं वो एक्चुअल में लग रहा है कि भाई हाँ वो मरने वाला है। उस टाइम पीरियड को शायद आर्टिस्ट ने बहुत ही ध्यान से देखा होगा या उसने किसी कैमल को मरते हुए देखा होगा, मतलब इतना ज्यादा एक्सप्रेशन जो है वो बिल्कुल लग रहे हैं कि भी हाँ वो जाने वाला है। आगे हमारे पास एक पेंटिंग है बेटा रासलीला, जो कि क्षेत्रनाथ मजूमदार जी ने बनाई हुई है। Same water colour tempera wash technique में बनी हुई है, 1926 का टाइम पीरियड है और National Gallery of Modern Art New Delhi में ही ये अभी भी पेंटिंग पड़ी है। सब्जेक्ट सब्जेक्ट मैटर क्या है, ऑब्वियसली बात है कृष्ण जी को अपनी गोपियों के साथ रासलीला करते हुए दिखाया गया है। ये आपको बिल्कुल ही ध्यान रखना है, एक ना ये दुनियावी प्यार नहीं है, ठीक है ना, ये एक भगवान और एक भगत उन दोनों के बीच में प्यार है। क्योंकि ये गोपियां ना, अगर हम एक्चुअल में मिथ्यास को पढ़ें तो हिंदुइज्म के इतिहास को या फिर सनातन धर्म के इतिहास को पढ़े तो ये गोपियां एक्चुअल में लेडीज तो थी, लेकिन ये पिछले जन्म के ब्राह्मण थे, जो लोग ऋषि मुनि थे, जो लोग कृष्ण जी के साथ थे या कुछ भी थे, है ना, तो उन उन्होंने ही आगे गोपियां बन के जन्म लिया ताकि वो अपने कृष्ण जी के आसपास रहे, उनके साथ में रहे। तो आपको ये बिल्कुल ध्यान रखना है, इसको बिल्कुल भी आपको वल्गर टाइप में नहीं लेके जाना, क्योंकि ठीक है ना, आपको ये बिल्कुल ध्यान रखना है कि ये एक भगवान और उसके जो भगत हैं उसके बीच का प्यार है। तो डिस्क्रिप्शन अगर हम बात करें यहाँ पे, ऑब्वियस सी बात है गोपीज दिखाए गए हैं, सन ऑफ वासुदेव, वासुदेव का सन ऑब्वियस सी बात है कृष्ण जी है, ठीक है ना, उनको दिखाया गया है यहाँ पे गोल्डन ह्यू कलर में दिखाया गया है। और साथ ही में हम वहाँ पे बहुत सारी मूवमेंट्स देख सकते हैं। देखो अभी गोपियां हैं वो डिफरेंट डिफरेंट हैंड्स की डांस करती हुई स्माइल देख सकते हैं, ग्रेसफुल उनके आईब्रोज देख सकते हैं और इवन के उनके हैवी ब्रेस्ट जो है वो भी दिखाई दे सकते हैं। एक आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि को, कोई भी पुरानी फिगर्स अगर आपको मिलती हैं तो वहां पे जो बॉडी का स्ट्रक्चर है वो बहुत ही लचकीला होगा, है ना, वो ब्रेस्ट काफी भारी होंगे, हिप्स भी भारी दिखाई देंगे आपको। नॉट्स ऑफ their hair भी हम यहाँ पे देख सकते हैं, उनके बालों में गांठें बंधी हुई हैं, है ना। गारमेंट्स उनके काफी ज्यादा लूज हैं क्योंकि उन्होंने घाघरे पहने हुए हैं। तो कृष्ण जी को जो है वो वहां पे गाते हुए भी दिखाया गया है। ये कहीं ये हो रहा है कि भी हाँ वो फील हो रहा है, है ना। और डार्क क्लाउड्स जो है वो दिखाई दे रहे हैं क्योंकि एक बहुत ही सुहावना मौसम, जो मौसम है ना वो बहुत ही सुहावना, एक रोमांटिक जो है वो इफेक्ट दिया गया है, ठीक है ना। थ्री ट्रीज जो हैं वो हमें पीछे की तरफ यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है ना, बैकग्राउंड में, और साथ में फोरग्राउंड में बहुत सारे फ्लावर्स यहाँ पे अगर हम देखें तो बिखरे हुए हैं, क्योंकि ट्री होगा तो फ्लावर्स भी होंगे ही होंगे, है ना। जो गोपीज के जो हेयर है वो टिपिकल स्नेक लाइक, अगर यहाँ हम यहाँ पे देखें तो आप देखो कि भाई ये लग रहा है कि भाई हाँ एक जो चोटी है उसको लग रहा है कि भाई एक स्नेक की तरह है, है ना। और हेयर पिन भी वहां पे अगर हम देखें, यहाँ पे देखो ये हेयर पिन लगा हुआ है, ठीक है ना। इस तरीके के हेयर पिन हमने काफी जगह पे जो है वो देखे हैं। यहाँ पे कृष्ण जी ये हैं, कृष्ण जी, बाकी सारी गोपियां हैं, ठीक है ना। और ये लाइट कलर वॉश पेंटिंग है, ऑब्वियस सी बात है, लाइंस बहुत ही रिदमिक और थिन बनाई गई हैं, ठीक है। और आगे हमारी जो नेक्स्ट पेंटिंग है दैट इज राधिका। ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पेंटिंग है क्योंकि एम ए आर चुगदई जो है उनके उन्होंने बनाई है। Same water colour wash technique, National Gallery of Art, Modern Art, New Delhi में ही ये अभी भी पड़ी है, ठीक है ना। और ये भी एक देखो ऑब्वियस सी बात है बेटा, लेडी जो है वो एक आ, उसकी बॉडी के स्ट्रक्चर की वजह से और उसको ना बहुत ज्यादा पेंट किया गया है हर जगह पे। सब्जेक्ट मैटर देखो, जो typical Indian Hindu young girl है वो एक पोज में खड़ी है, शायद अपने रूम में खड़ी है, क्योंकि लैंप बाहर तो नहीं होगा ना, रूम में ही होगा, है ना, वहां पे दिखाया गया है। तो ये एक वर्टिकल वर्टिकल पेंटिंग है, ठीक है ना। और एक पाकिस्तानी आर्टिस्ट थे जो एम आर चुगदई, ठीक है ना, वो एक पाकिस्तानी पे आर्टिस्ट थे जिन्होंने इसको बनाया। टिपिकल इंडियन यंग गर्ल को अपने रूम से बाहर आते हुए दिखाया गया है और उसका हेड जो है वो काफी नीचे झुका हुआ है, मतलब या तो वो शर्मा रही है, ऑब्वियसली बात है, ठीक है ना। अभी ये तो हो नहीं सकता कि भाई उसकी गर्दन टूट चुकी है, है ना। <laughs> तो उसका लेफ्ट फुट जो है वो काफी फॉरवर्ड है, ठीक है ना, क्योंकि अगर देखो तो ये आ, काफी हद तक ये जो है फॉल है वो आगे जा रहा है। राइट फुट हमें यहाँ पे थ्री फिंगर्स यहाँ पे दिखाई दे रही हैं, ठीक है, डोमिनेटिक है, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। और साथ ही में यहाँ पे हम देखेंगे कि जो उसका लेफ्ट हैंड और राइट हैंड है वो दोनों के दोनों उसमें लोटस पकड़े हुए हैं, दोनों के दोनों हैंड्स में। और उसका जो लोटस है ना वो उस पर भी अगर हम देखें तो एक एंट जो है वो मतलब कीड़ी जो है वो वो क्या कर रही है, वहां पे चल रही है, ठीक है ना। एंट के विंग्स भी बने हुए हैं, अगर आप ध्यान से देखो तो एंट के विंग्स बने हुए हैं, ठीक है। वो हो सकता है कि इंसेक्ट हो सकता है, ठीक है। तो बैकग्राउंड में लैंप अगर हम यहाँ पे देखें तो बहुत ही टिपिकल लैंप जो है वो हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। उसकी स्मोक जो है, ये देखो उसकी स्मोक जो है वो हमें अपवर्ड भी जाते हुए दिखाई दे रही है। तो नियर द लैंप कुछ और भी जो कीड़े मकोड़े हैं, ऑब्वियस सी बात है जहाँ रोशनी होती है तो कीड़े वहां पे जाते ही जाते हैं, है ना, वो मरे हुए यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। तो ड्रेस की अगर हम बात करें तो उसने ब्लू कलर लहंगा पहना हुआ है, रेड ब्लाउज पहना हुआ है, साथ ही में येलो ऑरेंज साड़ी जो है वो उसने पहनी हुई है, ठीक है ना। ऑर्नामेंट्स जो है वो हमें काफी हद तक दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे ये हार पहना हुआ है, बैंगल्स पहनी हुई है, ठीक है ना, ये बड़ा सारा हार पहना हुआ है। तो इस तरीके के हमें जो डेकोरेटिव तरीके से वो दिखाई दे रही है।
लाइंस काफी थिन एंड शार्प है, एक्सप्रेशन फुल है और लेडी के लग रहा है कि भाई हाँ वो शर्मा रही है। पूरी की पूरी पेंटिंग अगर हम देखें तो बहुत ही अच्छा इंप्रेशन जो रिदमिक एक्सप्रेसिव लाइंस है वो हमें दिखाई देती है। उसके हेयर जो है वो ग्रे, ब्लैक या फिर ब्राउन कलर की मिक्सिंग के साथ बनाए गए हैं। बैकग्राउंड ऑब्वियसली बात है येलो कलर, क्योंकि ये एक लाइट चल रही है तो उसको भी दिखाना है, है ना, तो इस येलो कलर को भी हमने मॉडिफाई करना है, दिखाना है, उसको हाईलाइट करना है, ठीक है ना। तो ये सारा का सारा दिखाया गया और बाकी का ब्राउन और जो ब्लू कलर है वो काफी हद तक यूज किया गया है। अगर हम देखें तो बंगाल स्कूल के आर्टिस्ट जो सभी के सभी वॉश टेक्निक में काम करते हैं, ज्यादातर ये टेक्निक पहले जापान और चाइना में चलती थी, ठीक है ना, और थिन ब्रशेस के साथ इसको जो काम वो किया जाता है। तो लास्ट पेंटिंग हमारी जो है वो है हमारी मेघदूत, ठीक है ना। ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है, ये भी एक इंपॉर्टेंट पेंटिंग है क्योंकि ये इसके जो आर्टिस्ट हैं उन्होंने पूरी की पूरी सीरीज जो है वो बनाई है इस पे। राम गोपाल विजयवर्गीय जी हैं और साथ ही में जो है उन्होंने वॉश के टेक्निक में बनाई है। ललित कला अकेडमी न्यू दिल्ली में आजकल ये पड़ी है, ठीक है। 1961 में लेके से लेके 66 के बीच में ये टाइम पीरियड में काम हुआ है। अगर आप बोलोगे कि भाई छह साल लग गए काम करने के लिए या पांच साल लगे, नहीं यार, छह पांच साल नहीं लगे, एक्चुअल में ये बहुत ही बड़ी सीरीज है। पेंटिंग एक पेंटिंग नहीं है, बहुत सारी पेंटिंग्स है, ठीक है ना। ये कालिदास जी की एक पोइम है मेघदूत, उसके ऊपर बेस्ड करके ये बनाई गई है, ठीक है ना। तो आपको ये बिल्कुल ध्यान रखना है। और इसमें दिखाया गया है कि भी मेघदूत जो है उन्होंने अपने इसके मास्टर हैं वो कुबेर जी, उन्होंने इसको निकाल दिया है क्योंकि इसने अपनी ड्यूटीज को अच्छे तरीके से नहीं किया, ठीक है ना। ये पूरी की पूरी पोइम है जिसमें एट मंथ्स का टाइम पीरियड दिखाया गया है। यो के ये इसको हम यक्ष भी बोल सकते हैं, ठीक है ना, इसको हम यक्ष भी बोल सकते हैं। मेघदूत, ये मेघदूत नहीं है एक्चुअल में। बहुत सारे बच्चे ये सोच लेते हैं कि भाई शायद ये इस बंदे का नाम मेघदूत होगा, लेकिन नहीं, इसको हम नाम नहीं दे सकते बेटा, इसको हम एक सिंपल यक्ष बोलते हैं, ठीक है ना। यक्ष हम उसको मेल भी बोल सकते हैं, मतलब कि वो एक क्लाउड के जरिए अपने जो मैसेज है वो भेज रहा है अपनी वाइफ को जो कि उसको वेट कर रही है, ठीक है ना। और डिस्क्रिप्शन में अगर हम देखें तो एक, क्योंकि राम गोपाल विजयवर्गीय जी जो है वो एक राइटर भी थे एंड पोइट भी थे, साथ में पेंटर भी थे, तो उन्होंने एक क्लाउड मैसेंजर, मतलब कि देखो मेघ क्या होता है, क्लाउड है ना, मैसेंजर मीन्स जो कि मैसेज लेके जा रहा है, ठीक है ना। तो ये उनकी एक फेवरेट थीम थी जो कि उन्होंने तीन सीरीज में बनाई है। नियर अबाउट हर एक सीरीज में सिक्सटी सिक्सटी से लेके सेवेंटी पेंटिंग तक बनाई गई है। अगर हम मान के चले तो मतलब कि कम से कम दो सौ पेंटिंग्स इसी सीरीज पे बनाई गई है, ठीक है ना। और लिटरेरी ऑब्वियसली बात है क्योंकि पोइम्स पे बनाया गया है, इसलिए इसका सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन जो है वो लिटरेरी क्लासिक रहेगा। और साथ ही में एक फिक्शनल कैरेक्टर है, क्योंकि ये एक्चुअल में तो हो नहीं सकता है ना, शायद हो भी, लेकिन हमारे लिए ये एक फिक्शनल कैरेक्टर है जिसके जिसमें एक लाइफ डाल दी गई है, मतलब कि उसकी पूरी सीरीज क्योंकि उसकी लाइफ को रिप्रेजेंट किया गया है ना। यहाँ पे नेचर है, वाटरफॉल दिखाया गया है, और इसके जो है वो सॉफ्ट फीचर्स बनाए गए हैं ना, कर्वी बॉडी है, बहुत ही ज्यादा सॉफ्टली स्माइलिंग माउथ जो है उसका बनाया गया है, हाफ क्लोज्ड आईज बनाई गई हैं, ठीक है ना। लेकिन दिख रहा है उसकी आईज में जो है वो काफी हद तक हमें जो उसके आंसू हैं वो दिखाई दे रहे हैं, ठीक है ना। टेपरिंग फिंगर्स बनाई गई हैं। यक्ष एक रॉक पे ऊपर बैठा हुआ है और अपने फीलिंग्स जो है वो लिखाई लिख रहा है, वो किसी शायद पत्ते पे लिख रहा है या रॉक पे लिख रहा है, ठीक है ना। और बहुत ही सॉफ्टनेस दिखाई गई है, ठीक है। और एक हाथ में उसने अपने फ्लावर पकड़ा हुआ है, ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। और उसके टीयर्स दिखाई दे रहे हैं हमें, ठीक है ना, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, अगर अपनी अपनी वाइफ, गर्लफ्रेंड या फिर अपनी प्रेमिका से दूर रहेगा तो भाई रोएगा तो सही, मैं तो रोऊंगा, ठीक है ना। तो उसने येलो धोती यहाँ पे पहनी हुई है और उसके लेफ्ट शोल्डर पे अगर हम देखें तो एक शॉल सा लड़का हुआ है, ठीक है ना। और साथ ही में उसने एक नेकलेस पहना हुआ है और उसके जो कर्ल्स हैं, हेयर्स जो हैं उसके कर्ल्स दिखाई दे रहे हैं कि वो एंड पे वो जो है वो घुमावदार थोड़े से बनाए गए हैं। अगर हम बैकग्राउंड में देखें तो वहां पे हमें थैच्ड हट जो है वो दिखाई दे रही है, ठीक है ना। बहुत सारा फॉरेस्ट जो है वो हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है। येलो कलर और ग्रीन कलर में जो ट्रीज हैं वो बनाए गए हैं, ये भी आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। तो और ये हट जो है, ट्रीज जो टेरान है वो बहुत ही ब्यूटीफुल पेंटिंग किए गए हैं और डार्क ब्राउन कलर को बहुत ही ब्यूटीफुली यूज किया गया है। और साथ ही में यहाँ पे हमें टू वेव्स दिखाई दे रही हैं, जैसे कि एक ये वेव है क्लाउड की और एक ये वेव है, ये दो हमें दो वेव्स जो है वो दिखाई दे रही हैं, ठीक है ना। एक यक्षा के बैक में है, एक उसके फ्रंट में है और साथ ही में स्काई ब्लू कलर जो है वो हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है, काफी हद तक जो पेंटिंग में यूज किया गया है। कुछ छोटे-छोटे बर्ड्स देखो यहाँ पे जो घूमते हुए यहाँ पे हमें दिखाई दे रहे हैं। नेचर ऑब्वियस सी बात है बेटा, एक आर्टिस्ट जो है वो नेचर को इतना ज्यादा एडमायर करता है कि वो नेचर को डिपिक्ट करता है। अगर हम देखें यहाँ पे नेचर डोमिनेट कर रही है फिगर को, ठीक है ना। तो कलर्स बहुत ही सॉफ्ट हैं और लाइट कलर यूज किए गए हैं, बहुत ज्यादा डार्क कलर जैसे रेड कलर ये वो यूज नहीं किया गया, ठीक है। लाइंस शार्प है, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। और वेरिएशंस जो है वो ब्राउन कलर में दिखाई गई हैं, जहाँ पे हम देखें ये डार्क, ये थोड़ा सा और ब्राउन है, ये और ब्राउन है, ये और ब्राउन है, ये और ब्राउन है, है ना। इस तरीके से कलर को वेरिएशन दी गई है। और स्टोरी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, साथ में साथ में टेक्निक भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। और मॉडर्निज्म के होने के बावजूद भी देखो एक आर्टिस्ट एक पोइट के ऊपर, एक पोइम्स के ऊपर जो पेंटिंग्स है वो बना रहा है, ठीक है ना। ये बहुत बड़ी बात होती है कि आप मॉडर्निज्म में भी काम कर रहे हो, आप, आप थोड़ा सा मॉडर्न भी हो चुके हो, लेकिन फिर भी आप अपनी मिट्टी के साथ जुड़े हुए हो, आप अपने सब्जेक्ट मैटर जो है वो फिर भी पुराने ही ले रहे हो। तो गाइज आज का जो हमारा टॉपिक है वो यहीं पे खत्म होता है, इसी के साथ आपका बंगाल स्कूल भी खत्म होता है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम Modern School of Art से मिलेंगे। तो गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज इसे लाइक करें, आप शेयर करें और हाँ अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। And thank you very much guys, bye bye everyone.